हेलो गाइस, welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ ट्राउज़र का एक बहुत ही सुंदर सा Design शेयर कर रही हूँ। इस Design को बनाना बहुत आसान है, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बुकरम ली है जिसकी लंबाई है तीन इंच और चौड़ाई है दो इंच। अब इसे मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया है और अब मैं इसके ऊपर एक पत्ते जैसी शेप यहाँ पर ड्रॉ कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर एक शेप ड्रॉ कर ली है और अब हम इसे काट लेंगे इस तरह से। इसे काटने के बाद हम कपड़े की एक पट्टी लेंगे। यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर के फैब्रिक की पट्टी ली है और इसके पीछे फ्यूज़ पेपर मैंने चिपका लिया है ताकि ये थोड़ा सा स्टिफ हो जाए और इस पर काम करना इजी हो जाए। इस पट्टी की चौड़ाई मैंने ली है पाँच इंच और लंबाई इसकी मैंने ली है तकरीबन चौबीस इंच। आप इसकी लंबाई उतनी ही लीजिएगा जितनी आपके ट्राउज़र के पौंचे की चौड़ाई हो। अब हम इसे बीच में से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम एक स्केल की हेल्प से तकरीबन 1.5 इंच दूरी पर एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हम इसके ऊपर बुकरम से काटा हुआ पैटर्न ट्रेस करेंगे इस तरह से। जहाँ पर मैंने इस कपड़े को फोल्ड किया है वहाँ पर मैंने पैटर्न को भी फोल्ड करके रखा है और बाकी सारे एरिया में हम इस तरह से पैटर्न को खोल कर शेप को ट्रेस कर लेंगे इस तरह से। तो पैटर्न को मैंने एक बार अच्छे से ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसे डार्क कर लेंगे थोड़ा पेन की हेल्प से, ताकि जब हम इसको दूसरी तरफ ट्रांसफ़र करें तो इजीली ये ट्रांसफ़र हो जाए। मैं पैटर्न को चौक से इसलिए ड्रॉ नहीं कर रही हूँ क्योंकि चौक से थोड़ा सा मोटा पैटर्न ड्रॉ होगा और इसकी शेप अच्छे से डिफाइन नहीं होगी। जब हम सिलाई लगाएंगे तो इतनी अच्छी शेप नहीं आएगी अगर हम चौक से इसको ड्रॉ करेंगे। अब हम इस पट्टी को खोलेंगे और दूसरी तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह से। और अब हम अच्छे से यहाँ पर इस पैटर्न को दूसरी तरफ प्रेस करके ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए, तो इस तरह से ये पैटर्न दूसरी तरफ भी ट्रांसफ़र हो गया है। अब हम इसे अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए, तो इस तरह से हमें पैटर्न ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरह से पैटर्न ड्रॉ करने के बाद हम इस पट्टी को किनारे से फोल्ड करेंगे आधा इंच और एक कच्ची सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई हम Design पूरा होने के बाद निकाल देंगे। अब हम ट्राउज़र की राइट साइड पर इस पट्टी को इस तरीके से रखेंगे कि ट्राउज़र के कपड़े की राइट साइड और इस पट्टी की राइट साइड एक दूसरे को फेस करे। और अब हम एक कच्ची सिलाई लगाकर इसको अच्छे से अटैच कर लेंगे।
एक और कच्ची सिलाई हम इसके ऊपर भी लगाएंगे ताकि ये पट्टी बिल्कुल अच्छे से ट्राउज़र के साथ अटैच हो जाए और जब हम यहाँ पर पक्की सिलाई लगाएं तो ये अपनी जगह से हिले नहीं। अब यहाँ पर हम बिल्कुल बारीक बखिए से सिलाइयाँ लगाएंगे। जहाँ पर हमने पेन से पैटर्न को ड्रॉ किया है बिल्कुल उसके ऊपर हमें सिलाइयाँ लगानी है। ये देखिए, बहुत ही सफाई से हमें इसको घुमाते हुए सिलाई लगानी है। सिलाई बिल्कुल भी टेढ़ी नहीं होनी चाहिए। जहाँ जहाँ पर हमने पेन से ड्रॉ किया है पैटर्न बिल्कुल उसके ऊपर हमें सिलना है। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से हमें बहुत ही सफाई से इसको सिलना है। कच्ची सिलाई लगाने की जगह आप इसके ऊपर पिंस लगा के भी इसको सिक्योर कर सकते हैं। बस ये सिलाई लगाते हुए अपनी जगह से नहीं हिलना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने सिलाई अच्छे से लगा दी है। अब हम इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे। बहुत ही थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ के हमें इसका सारा एक्स्ट्रा कपड़ा काट लेना है इस तरह से, और साथ ही हमें इसके नीचे कट्स भी लगाते जाना है। ये देखिए, हमें इस तरह से कट्स लगाने हैं कि इसका धागा ना कटने पाए और पूरे पैटर्न को हमें इसी तरह से काट लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसके अच्छे से कटिंग कर दी है और अब हम इसे सीधा करेंगे। तो इस तरीके से किसी भी पेन या नुकीली चीज़ की हेल्प से हमें इसके कोने बिल्कुल अच्छी तरह से बाहर निकाल देने हैं इस तरह से। इस तरह से सभी कोने अच्छे से बाहर निकालने के बाद हम इसके ऊपर प्रेस करेंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सभी कोने अच्छे से बाहर निकाल दिए हैं और अब मैंने इसको अच्छे से प्रेस भी कर लिया है और आप देख सकते हैं कि प्रेस करने के बाद हमारा ये Design कितना अच्छा दिख रहा है। अब हम कपड़े की एक पट्टी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन 1.5 इंच चौड़ी कपड़े की एक पट्टी ली है और हम इसे फोल्ड करके तकरीबन आधा इंच की पट्टी बनाकर तैयार करेंगे। तो इस तरह से हम बिल्कुल सफाई से इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे और इसी तरह से हम इसकी दूसरी किनारी पर भी सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन आधा इंच चौड़ी ये पट्टी बनाकर तैयार की है। और अब इस पट्टी को बनाने के बाद हम Lace को कपड़े के नीचे दबाकर लगाएंगे इस तरह से। यहाँ पर मैंने वाइट कलर की कॉटन की Lace ली है, आप अपनी पसंद की कोई भी Lace ले सकते हैं। अगर आपको Lace नहीं लगानी है तो आप अपनी Kurti के कलर के साथ मैच करती हुई पाइपिंग भी यहाँ पर लगा सकते हैं।
तो इस तरह से मैंने Lace को अच्छे से अटैच कर लिया है और अब जो हमने पट्टी बनाकर तैयार की थी, उसे हम इसके नीचे इस तरीके से रखेंगे और चौक की हेल्प से हम इसके ऊपर निशान लगाएँगे। जहाँ जहाँ पर ये नोक आ रही है इस Design की, वहाँ पर हमें चौक से निशान लगा लेना है। इस तरह से चौक से निशान लगाने के बाद हमें इसके ऊपर मोती लगाना है। तो जहाँ पर हमने चौक से निशान लगाया था, उसके ऊपर हम सुई से सिलेंगे इस तरह। और अब हम इसके ऊपर एक मोती अटैच करेंगे। यहाँ पर मैं छोटा सा वाइट कलर का मोती ले रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ा बड़ा साइज़ भी ले सकते हैं मोती का। और मोती का कलर आप अपनी Kurti के कलर या फिर Lace के कलर के हिसाब से ले सकते हैं। तो इस तरह से बिल्कुल मजबूती से हमें इस मोती को यहाँ पर अटैच करना है। इस तरह से। इस मोती को आप बिल्कुल मजबूती से अटैच कीजिएगा ताकि ये धोने पर भी निकले नहीं। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने सभी मोतियों को अच्छे से अटैच कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये Design बनने के बाद कितना सुंदर दिख रहा है। अब हम इसके ऊपर फिटिंग वाली सिलाई लगाएँगे। तो इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे और इस तरह से हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हम इसके अंदर से एक्स्ट्रा कपड़ा काटेंगे और इसके धागे भी काट लेंगे। और इसके साथ ही हमारा ये Design भी बनकर तैयार हो गया है। और इस Design को बनाने के लिए आपको ट्राउज़र की लंबाई उतनी ही कट करनी है जितनी आपको तैयार चाहिए। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट सबसे पहले मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.